आप सभी को मेरी तरफ से जय माता दी। कई सारे भक्तों, कई सारे साधकों का ये प्रश्न सुनने में आता है कि यदि इस जन्म में भगवान के दर्शन करने हो तो हमें क्या करना चाहिए और क्या करना पड़ता है। तो इस बारे में शास्त्रों, वेदों, पुराणों में क्या बातें लिखित आई हैं, क्या प्रमाण है, इसके बारे में मैं आप सभी को पूरी जानकारी बताने वाला हूं कि यदि इस जन्म में भगवान से मिलने की इच्छा हो तो सत्संग और भजन ध्यान का साधन तेज करना चाहिए। और आप जो भी साधना कर रहे हैं, जो भी आराधना कर रहे हैं, उसमें अटूट विश्वास और श्रद्धा की अति आवश्यकता पड़ती है। ऐसा ना हो, ऐसा आपके मन में ना हो कि किसी इच्छा के लिए आप कोई साधना व तप कर रहे हो। भगवान की भक्ति निष्काम भाव से करनी चाहिए, यानी आप सभी के मन में कोई इच्छा, कोई अभिलाषा, कोई मन्नत जैसी चीज करके आप ध्यान साधना ना करें। भगवान तो अपने भक्त को बिन मांगे बहुत सारी चीज़ें दे देते हैं, तो आपको मांगने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। लेकिन फिर भी अगर आप अपने मन में कोई अभिलाषा रखते हैं तो आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। वो परमात्मा है, वो सब कुछ जानते हैं, उनसे कुछ भी बाकी नहीं, कुछ भी छुपा हुआ नहीं है। चाहे वो परमपिता परमेश्वर हो या जगत जननी माता हो, चाहे संसार में अनेकों देवी देवता हो। बस आपको ध्यान देना चाहिए कि आप स्वयं विचार करके देखिए कि आप जैसा साधना कर रहे हैं, क्या उससे भगवान जल्दी मिल सकते हैं या नहीं। भजन करने से अंतःकरण शुद्ध हो जाता है, तभी सब प्रकार की वासनाओं का नाश हो जाता है और संसार और शरीर की आसक्ति भी मिट जाती है। कितनी बड़ी बातें शास्त्रों में बताई गई है कि भजन और ध्यान करने से अंतःकरण की शुद्धि हो जाती है और सभी वासनाओं से भी मुक्ति हो जाती है, उसका नाश हो जाता है। यानी जो भी वासना हो, चाहे वो शारीरिक वासना हो, चाहे कोई विषय वस्तु इत्यादि की वासना हो, लेकिन वो इससे मिट जाती है भक्ति करने से, ध्यान भजन कीर्तन करने से। शास्त्रों में ये बात साफ साफ लिखित आई है कि जो निरंतर प्रसन्न मन से एवं निष्काम भाव से भगवान के नाम का जप करता है, उसको भजन के प्रताप से जल्दी ही भगवान के दर्शन हो जाते हैं। यानी जो निरंतर, यानी एक बात आप ध्यान रखिएगा, इसमें निरंतर वाली बात बताई जा रही है। केवल इसी शास्त्र में जितने भी धर्म ग्रंथ हमारे सनातन धर्म में पाए जाते हैं, सब में यही बात साफ साफ लिखित है। जो निरंतर प्रसन्न मन से, यानी जो हर दिन हर रोज जो भगवान की भक्ति करता है, ध्यान साधना करता है, उनका मंत्र जप करता है, उन सभी के लिए ये सूचना दी जाती है कि भजन कीर्तन मंत्र जप के प्रताप से, यानी उसके प्रभाव से जल्द ही भगवान के दर्शन हो जाते हैं। क्योंकि देखिए, वर्ष में आने वाले त्यौहार पे जो साधना करते हैं उसका प्रभाव और जो निरंतर जो पूजा पाठ ध्यान साधना करते हैं उसका प्रभाव में जमीन आसमान का फर्क होता है।
इसी के लिए आप अपना अनमोल जीवन को परमात्मा की ओर लेके जाएं और उनके ही पथ पर आगे बढ़ते रहें और उन्हीं का भजन कीर्तन करते हुए ये जीवन व्यतीत करें, ताकि आपको दोबारा किसी योनि में जन्म ना लेना पड़े और आपको इस जन्म जन्मांतर भव सागर से मुक्ति मिल सके। इसी के लिए आपको हमेशा भगवान का ध्यान साधना करते रहना चाहिए। देखिए, परमात्मा बहुत ही दयालु, बहुत ही भोले और बहुत ही उनके अंदर प्रेम भरा होता है। वो अपने भक्तों को दर्शन देना चाहते हैं, लेकिन हमारा शरीर, हमारी आत्मा में इतनी शक्ति नहीं होती है कि उनको हम लोग प्रत्यक्ष देख सकें। इसी के लिए वो जब दर्शन देते हैं तो वो सबसे सर्वप्रथम जो है सपने के माध्यम में ही आपको दर्शन देते हैं। ये नहीं कि प्रत्यक्ष रूप में मिले, भले वो कन्या रूप में हो, बालक रूप में हो, चाहे किसी पशु पक्षी के रूप में हो, लेकिन आपको वो दर्शन जरूर देते हैं। ऐसा हो ही नहीं सकता कि भगवान के भक्तों को भगवान के दर्शन ना हुए हों। आप उन्हें पहचान ना पाए हों तो बात अलग है। पहली बात तो ये कि भगवान का ध्यान साधना करने वाले लोगों को कभी भी भगवान को देखने की इच्छा तो नहीं करनी चाहिए। उनसे इतना प्रेम कर लेना चाहिए कि बस उनके नाम में ही आपको सारी खुशी मिल जाए। आपको इतनी भक्ति करनी पड़ेगी, तब जाके परमात्मा के साक्षात दर्शन आपको हो सकेंगे। शायद इस जन्म में ना हो या आपके कुछ ही समय साधना करने पे हो जाए, ये भगवान पर निर्भर है, आपकी ऊर्जा पर निर्भर है, आपकी साधना, आपकी मंत्र शक्ति पर निर्भर है कि आपकी आत्मा के पास कितनी ऊर्जा है, कितनी शक्ति है जो परमात्मा के करीब पहुंच सकती है और उनका तेज सहन कर सकती है। जिस प्रकार सूर्य की किरणें गर्मियों के दिन में हम लोगों के शरीर में पड़ती है तो हम लोग छाया की ओर भाग जाते हैं। सोचिए उनका ताप कितना अधिक होता है कि हम लोग लाखों कोसों दूर वो सूर्य देवता की किरणों को हम लोग बर्दाश्त नहीं कर पाते। तो सोचिए वो शक्ति जब खुद आपके सामने प्रकट हो जाएगी तो क्या आप उसे झेल पाएंगे? तो ऐसा संभव नहीं है। फिर भी परमात्मा बहुत दयालु होते, वो अपनी ऊर्जा को कम करके भी भक्तों को दर्शन देते हैं। ऐसा हुआ है, प्रत्यक्ष रूप में हुआ है, मैंने भी अनुभव किया है। लेकिन आपको केवल ये बात ध्यान रखनी चाहिए कि आप जो भी भक्ति कर रहे हो वो निष्काम भाव हो, भगवान से अटूट प्रेम हो, उनके बिना आपको जीवन बिल्कुल अधूरा लगे। इतना प्रेम उनसे हो जाना चाहिए, इतना अटूट विश्वास हो जानी चाहिए, इतनी श्रद्धा उनके प्रति होनी चाहिए। ये बात आप गांठ बांध लीजिएगा, उसके बाद आपको परमात्मा के दर्शन करने से कोई नहीं रोक सकता।
कोई हो, कोई भी देवी देवता हो, ये नहीं कि उसमें गिन, ये नहीं कि कोई चुनिंदा देवी देवता है जो दर्शन देते हैं बाकी नहीं देते हैं। सभी देवी देवता दर्शन देते हैं, भले प्रत्यक्ष ना देते हों। इसी के लिए आप अपने ध्यान साधना में मग्न रहें और उनके प्रेम में हमेशा आप व्यस्त रहें। ये नहीं कि केवल दर्शन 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 ये आपके मन में नहीं चलना चाहिए। परमात्मा है, वो समय आने पर सब कार्य करते हैं। अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद। जय माता दी।